ने जो अपडेट दी है weather को लेकर और कहते हैं बारिश का साया इस मैच पर हो सकता है, तो ऐसे में किसके टीम के चांसेस थोड़े ज़्यादा हो जाते हैं, बेहतर हो जाते हैं? अगर आप पेस बैटरी देखोगे तो दोनों टीमों में देखें, वहां पर james anderson होंगे जिनके पास अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, ollie robinson इस टीम में आ गए हैं, मार्क वुड भी इस टीम में हैं। तो इंडिया वर्सेज इंग्लैंड अगर हम देखें तो पेस अटैक किसका बेटर होगा?
इंडिया कहीं मैं पेस अटैक बेटर कहूंगा मनु, क्योंकि वो टीम सीरीज भी हार चुकी है। इंग्लैंड पूरी तरह से बैकफुट पर है और कंधे झुके हुए हैं उस टीम के यार, कोच का कॉन्फिडेंस नहीं आ पा रहा। आप बेसबॉल लगातार खेले जा रहे हैं, आपको रिजल्ट मिल नहीं रही है, तो भले ही उनके पास एंडरसन हो, लेकिन शुरुआती तीन टेस्ट मैच में भी तो एंडरसन थे, तब उन्होंने क्या कर लिया, तब भी उन्होंने कुछ नहीं किया। और आप ये भी नहीं कह सकते कि स्पिन ट्रैक था, रैंक टर्नर आपको मिला है। तीनों शुरुआत के जो शुरुआती तीन, तीन चार टेस्ट मैच हुए हैं वहाँ पर आ, इस तरह का विकेट नहीं था, अच्छा विकेट था।
अच्छा विकेट मिला है
वहां पर तेज गेंदबाजों के लिए भी मदद थी। बुमराह का सबसे बड़ा एग्जांपल है, तीन मैचों में सत्रह विकेट लिए हैं। राजकोट में जब सिराज ने चार विकेट लेके दिखाए थे पहली पारी में, akashdeep ने रांची में तीन विकेट लिए। तो ये तो कहना गलत होगा कि रैंक टर्नर मिला है या स्पिन विकेट था। यहाँ पर तेज गेंदबाजों ने कुछ नहीं किया शुरुआत में भी इंग्लैंड के लिए। मैं भी कहूँगा इंडिया का पेस अटैक बहुत ज़्यादा बेटर है।
बिल्कुल, बहुत ज़्यादा बेटर है
टीम इंडिया की कि आपको परिस्थितियों के हिसाब से अपना गियर भी चेंज करना पड़ता है। आपको जब पता है कि अब हमें इस सेशन को एक्सेलरेट करना है तो उस हिसाब से टीम इंडिया एक्सेलरेट भी करती है, और जिस सेशन में लगता है कि नहीं अब 10-15 ओवर हमें टिक के खेलने की जरूरत है, अभी एक दो विकेट्स गिरे हैं, तो ये चीज़ जो है इंडिया को काफ़ी ज़्यादा अलग बना रही है इंग्लैंड से। इंग्लैंड का अप्रोच सेम ही रहता है, अगर एक विकेट गिरा या एक विकेट नहीं भी गिरा तब भी उसी रन रेट के साथ रन बनाने की तरफ देखते हैं, और अगर विकेट गिर जाते हैं तीन या चार तब भी उसी तरीके की इंटेंट, उसी तरीके का अप्रोच रहता है इंग्लैंड का। तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत बदलाव करना चाहिए इंग्लैंड की टीम को। लेकिन मैं बार बार कह रहा हूँ, रजत पाटीदार वीक लिंक जरूर है टीम इंडिया के लिए, लेकिन यहां पर Dharamshala की पिच जो है ना वो भी कहीं ना कहीं टीम इंडिया के फेवर में मेरे हिसाब से जाती हुई नजर नहीं आएगी, क्योंकि तेज गेंदबाजों को यहां पर ज्यादा मदद मिलेगी, स्पिनर्स को मदद जरूर मिलेगी, क्योंकि इंडिया में आप कहीं भी टेस्ट मैच अगर खेलें तो स्पिनर्स को जरूर मदद मिलती है। लेकिन वो जो हम पहले चार टेस्ट मैचेस में हम देख रहे थे कि पहले सेशन में, दूसरे सेशन में स्पिनर्स को मदद मिल रही थी, ऐसा कुछ शायद यहां पर नहीं देखने को मिलेगा। यहां पर आपको दूसरे, तीसरे, चौथे दिन जब आप गेंदबाजी करेंगे तब कहीं ना कहीं स्पिनर्स को मदद मिलती हुई दिखाई दे सकती है। तो ये मेरे हिसाब से थोड़ी बहुत इंडिया के लिए परेशानी का कारण बन सकता है।
बिल्कुल। वैसे अगर Dharamshala टेस्ट की बात करें तो अब तक Dharamshala में सिर्फ एक ही मैच खेला इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया के साथ, उसमें इंडिया आठ विकेट से जीत गया था, लेकिन उस मैच में शतक नहीं आया था। क्या टीम इंडिया के इस बार बैट्समैन, खासकर ऐसा कौन बैट्समैन होगा खिलजी जो हंड्रेड बनाएगा? यार Dharamshala में हंड्रेड बनाना बहुत मुश्किल है क्योंकि सीमिंग कंडीशंस हैं, कभी गेंद अंदर आएगी कभी बाहर जाएगी, और इंग्लैंड भी तीन तेज गेंदबाजों के साथ उतर सकता है। तो ऐसे में कौन आपको लगता है बैट्समैन हंड्रेड आएगा?
नहीं, मैं मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है कि शुभमन गिल का Dharamshala में हंड्रेड आने वाला है। शुभमन गिल वो खिलाड़ी होंगे जो Dharamshala में भारत की ओर से टेस्ट क्रिकेट में पहला शतक ठोकेंगे, क्योंकि सीमिंग कंडीशन है और वो खिलाड़ी स्पेशल ट्रेनिंग भी ले रहा है। पीसीए स्टेडियम में उन्होंने काफ़ी डिफरेंट ट्रेनिंग की, अन्य खिलाड़ियों से अलग वो अकेले पीसीए स्टेडियम में पहुंचे, काफ़ी पसीना बहाया। मुझे उम्मीद है कि वो उसका शतक आएगा। और अभी तक इन सीरीज में परफॉर्मेंस देख लीजिए, आठ पारियां तीन रन, ऑलमोस्ट उनचास का स्ट्राइक रेट, एक शतक एक अर्धशतक, और ये दोनों ही पारियां चौथी पारी में आई उनकी शतक और अर्धशतक। फॉर्म में आप आ, आ चुके हैं शुभमन गिल, तो फॉर्म को लेकर कोई दोहराए नहीं है। मुझे लग रहा है शतक आ रहा है गिल के बल्ले से।